नमस्कार दोस्तों, मैं रवि आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel iconic India में। और दोस्तों, जैसा कि टाइटल और थंबनेल में आपने देखा है कि आज की इस वीडियो में एक रुपए के एक ऐसे खास सिक्के के बारे में बात करूंगा आपसे, जो कि आम चलन से मिलता है, जनरल सर्कुलेशन से मिलता है। और उसकी जो डाई आती है वो थोड़ी फेडेड लगती है, देखने में थोड़ी घिसी हुई लगती है डाई उसकी। बहुत कम वो सिक्के बहुत परफेक्ट कंडीशन में मिलते हैं, क्योंकि वो सर्कुलेशन में इस तरह के सिक्के देखने को मिले हैं और कुछ जानकारों को मेरे सर्कुलेशन से मिले भी थे। आगे जब आप वीडियो को देखेंगे तो वो सिक्का भी मैं आपको दिखाऊंगा और बताऊंगा क्या कीमत है उसकी आज के समय में। एक सिक्के की कीमत सात हज़ार से लेकर दस ग्यारह हज़ार रुपये तक चली जाती है। ये डिपेंड करता है उस कॉइन की कंडीशन कैसी है। एक रुपये के अगर दस हज़ार या ग्यारह हज़ार रुपये मिल रहे हैं किसी एक रुपये के सिक्के की, तो ज़रूर उसमें कोई ना कोई खास बात होगी। जब ये वीडियो पूरी आप अंत तक देखेंगे तो आपको सारी चीज़ें अच्छे से क्लियर हो जाएगी कि उस सिक्के पे क्या खास बात है, वो सिक्का क्यों महंगा है। तो आज की इस वीडियो को आपको अच्छे से समझना होगा। ये सिक्के Hyderabad Mint की तरफ से और बॉम्बे मिंट की तरफ से देखने को मिलते हैं। स्टेनलेस स्टील के जो एक रुपये के सिक्के आए, स्क्रीन पर ये जो देख रहे हैं आप, इस तरह के जो सिक्के आए स्टेनलेस स्टील के एक रुपये के, इसमें एक ओ एम एस वैरायटी भी देखने को मिलती है, जो कि Mumbai Mint से और Hyderabad Mint की तरफ से देखने को मिलती है। मैं आपको Mumbai Mint वाली वैरायटी दिखाऊंगा, वीडियो को जब आप पूरी एंड तक देखेंगे। तो अगर आपके पास भी बहुत सारे एक रुपये के स्टील वाले सिक्के हैं और उनमें कोई सिक्का आपको कलर अलग दिखता है उसका, या सिक्के का वजन ज़्यादा दिखता है, तो आप उस सिक्के को किसी कॉइन एक्सपर्ट को चेक कराएं, किसी एग्जीबिशन में चेक कराएं, ताकि आपको भी वो जो सिक्का अलग दिख रहा है। काफ़ी लोगों को इस तरह का लाभ हुआ है, मैंने देखा है। मेरे काफ़ी जानकारों को सर्कुलेशन से ओ एम एस सिक्के मिले हैं, उन्होंने मुझे दिखाए, फिर कॉइन एग्जीबिशन में गए, वहाँ पर एक्सपर्ट से चेक कराए तो उनको पता लगा हाँ उनका ये सिक्का ओ एम एस है। दोस्तों, अगर किसी भी सिक्के की एक रुपये की हो या पाँच रुपये की हो या दस रुपये के कॉइन की वैल्यू बहुत ज़्यादा मिल रही है तो ज़रूर उसके पीछे एक कारण होता है, बहुत सारे फैक्टर होते हैं। उस सिक्के की डिमांड, सप्लाई, रेयरिटी, उसकी मिंट, उसका मेटल, डिमांड, सप्लाई, ये बहुत सारी चीज़ें एक सिक्के के कीमत पर आधारित होती है, मतलब उसको कीमती बना देती हैं ये सारी चीज़ें मिलकर। Demand, supply, mint, availability, rarity, है ना, ये बहुत सारे फैक्टर होते हैं जो एक सिक्के के, एक रुपये के सिक्के के भी कीमत तीस, चालीस, पचास हज़ार तक भी ले जाती हैं। क्योंकि जब वो सिक्का मिलता नहीं है ढूंढने से भी, तो उस सिक्के की डिमांड बहुत ज़्यादा हो जाती है। कलेक्टर्स ढूंढते हैं उस सिक्के को। मैं खुद एक कॉइन कलेक्टर हूँ, मैं हमेशा रेयर सिक्कों की तलाश में रहता हूँ। समय समय पर मैं आपको अपने कलेक्शन के भी सिक्के दिखाता हूँ कि मेरे कलेक्शन में कौन कौन से रेयर सिक्के हैं। और ऐसा नहीं है कि बहुत आसानी से मुझे सिक्के मिल गए हैं, बहुत मेहनत लगती है ऐसे सिक्कों को ढूंढने में। जेब में पैसे होते हैं सिक्का खरीदने के लिए, लेकिन रेयर सिक्का मिले तो, रेयर सिक्का इतनी आसानी से कहाँ मिलता है।
तो रेयर सिक्कों के खरीदार तो होते ही हैं हमेशा, लेकिन रेयर सिक्का जल्दी से मिलता नहीं है। और एक्सट्रीमली रेयर सिक्के की तो बात ही अलग है। एक्सट्रीमली रेयर सिक्के तो अच्छी कंडीशन में वो मिलने काफ़ी मुश्किल और दुर्लभ होते हैं। तो जब आप इस वीडियो को पूरा अंत तक देखेंगे तो उस एक रुपये के सिक्के के बारे में भी आप समझ पाएंगे क्या वो स्टील के एक रुपये के सिक्के जनरल सर्कुलेशन में देखने को मिले और कुछ कॉपर निकल के सिक्के भी देखने को मिले। तो जो कॉपर निकल वाले सिक्के हैं, स्टेनलेस स्टील वाले सिक्के आपने सभी ने देखे हैं, लेकिन वो जो कॉपर निकल वाले सिक्के हैं वो बहुत कम लोगों ने देखे होंगे। तो जो लोग म्यूल, डाई वैरायटी इन सब कोइन में इंटरेस्ट रखते हैं तो वो तो ईजिली समझ जाते हैं ऐसी वीडियो, लेकिन जो फर्स्ट टाइम ऐसी वीडियो देख रहे हैं तो mule, die variety, O M S ये थोड़ा सा है ना उनको समझने में वीडियो को बार बार देखना होगा, अच्छे से समझना होता है, तब ये सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आती है। मेरे बहुत सारे ऐसे जानकार हैं जिनको die variety, mule, O M S समझ में ही नहीं आता है। तो जब किसी भी चीज़ पर बार बार स्टडी करते हैं, बारीकी से अध्ययन करते हैं, तो वो चीज़ें फिर क्लियर हो होने लग जाती हैं। तो आज की इस वीडियो में आपको एक ऐसे ओ एम एस सिक्के की जानकारी दूंगा जो कि कीमती है, एक रुपये का सिक्का है, सन 2003 का, Mumbai Mint का, कीमत काफ़ी ज़्यादा है। वीडियो को अंत तक देखें, वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दें। ऐसी वीडियो को शेयर करने की ज़रूरत है ताकि अगर आपके किसी जानकार के पास काफ़ी सारे एक रुपये के सिक्के रखे हुए हैं तो हो सकता है कि वो सिक्के उनमें भी उनको मिल जाए। ऐसे सिक्के लॉट में ही तो मिलते हैं, छाटने पर, चिल्लर में छाटने पर ही मिलते हैं ऐसे सिक्के। जितने भी रेयर दुर्लभ सिक्के आप देखते हैं, उन्नीस सौ बयासी के One Rupee, उन्नीस सौ सत्तर के, उन्नीस सौ चौवन के और उन्नीस सौ इक्यानवे नोएडा मिंट के, ये सब कहाँ से मिलते हैं? ये सर्कुलेशन से ही तो मिलते हैं। पाँच रुपये के क्रॉप साइंस कहाँ से मिलते हैं? सर्कुलेशन से मिलते हैं। तो रेयर सिक्के सर्कुलेशन से मिलते हैं, लेकिन किस्मत वालों को मिलते हैं। दुर्लभ रेयर सिक्के हर किसी के किस्मत में नहीं होते हैं। किसी किसी को तो मैंने ऐसा देखा है कि उसने दस पंद्रह चवन्नी चवन्नी अठन्नी कहीं से ले ली, उसी में वो एक रेयर सिक्का मिल गया। अभी हाल ही में जल्दी में ऐसा हुआ है, मेरे एक जानकार ने किसी से तीन चार अठन्नी ले लिए थे, उसमें से एक अठन्नी उसकी रेयर निकल गई थी। तो ऐसा हो जाता है। तो वीडियो को अंत तक देखें, वीडियो को अभी लाइक कर दें और चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब कर दें।
था और यहाँ पर मैंने काफ़ी रिपब्लिक इंडिया के रेयर दुर्लभ O M S die variety error सिक्के देखे। उन्हीं में से ये एक काफ़ी ज़्यादा दुर्लभ और रेयर सिक्का है। ईयर 2003 है, Mumbai Mint. ये स्टील का सिक्का नहीं है, ये है एक ओ एम एस सिक्का कॉपर निकल का, एक रुपए का। स्टील के जो सिक्के आए उनका वजन कम होता है, 4.9 ग्राम के आसपास होता है, 4.85 ग्राम के आसपास होता है। नहीं, नहीं, निकालो, ध्यान से देख ले सिक्के को। जैसे मैंने बताया अभी कि ये कॉपर निकल का सिक्का है, ओ एम एस सिक्का है, 2003 का है, Mumbai Mint का। ऐसे सिक्के जो एक रुपए के होते हैं उनका वजन होता है 4.85 ग्राम, 4.8, 4.9 ग्राम के आसपास। लेकिन ये सिक्का थोड़ा भारी है। इसका डिस्क्रिप्शन एक बार देख लें कॉइन होल्डर पर। रेयर ओ एम एस है 2003 का, बॉम्बे मिंट का। वेट जो है इसका वो है 5.85 ग्राम।
कॉपर निकल का सिक्का है, यहाँ देख ले कॉपर निकल लिखा है। तो ये एक बहुत रेयर दुर्लभ कॉपर निकल का सिक्का है, ओएमएस सिक्का है, काफी रेयर सिक्का है। ऐसे कॉइन की जो कीमत होती है वो दस हजार प्लस है। मिलता नहीं है सिक्का, ढूँढने पर नहीं मिलेगा। ऊपर देखिए रुपया लिखा है, गेहूँ की दो बालियाँ, डिनोमिनेशन वन लिखा है। डिनोमिनेशन के नी-, ठीक नीचे इंग्लिश में रुपी लिखा है 2003 और 2003 के नीचे मुंबई का मिंट मार्क। सिक्के की कंडीशन एक बार दोनों तरफ से देख ले, ओवर्स और रिवर्स साइड से। कॉपर निकल धातु का सिक्का है, ओएमएस है, रेयर है। काफी बार ये सिक्के ऑक्शन में बिके हैं अच्छी खासी कीमत पर। जो collector OMS die variety mule सिक्कों का कलेक्शन करते हैं तो वो ऐसे सिक्कों को ढूंढते हैं अपने कलेक्शन में ऐड करने के लिए। इससे पहले भी मैंने एक बार इस सिक्के की जानकारी दी थी, उसमें मैंने बताया था कि सिक्का कितना ज़्यादा खास और दुर्लभ सिक्का है। और इधर मैं आपको ये वीडियो बनाकर इंफॉर्मेशन दे रहा हूँ ताकि आपको भी कुछ जानकारी मिले रेयर दुर्लभ सिक्कों के बारे में, क्या कौन से सिक्के महँगे होते हैं, कौन से दुर्लभ होते हैं।